Hey friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज की वीडियो है स्पेशल वीडियो है मेरे लिए और बहुत खुश हूँ मैं। तो मुझे लगा ये स्पेशल डे मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए और मेरी खुशी आ, मुझे लगा कि आप लोगों के साथ शेयर करनी चाहिए। कहीं ना कहीं ये भी एक SELF CARE से रिलेटेड ही वीडियो है। I hope कि आपको भी कुछ चीज़ें यहाँ पे सीखने को मिले और आप भी कुछ चीज़ें यहाँ से सीख पाएँ। इसलिए यही एक मेरा पर्पज़ रहता है हर वीडियो का कि कहीं ना कहीं थोड़ी सी भी अगर वो है आपके लिए हेल्पफुल होती है तो मुझे लगता है कि मेरा जो वीडियो को बनाने का मकसद था ना वो पूरा हो गया है। ठीक है, तो क्या है आज स्पेशल? आज है मेरी मैरिज एनिवर्सरी। तो मुझे हो गई है थर्टीन ईयर कंप्लीट हो गई है मेरी मैरिज को हुए हुए और मुझे बहुत खुशी हो रही है। तो मैं यहाँ पे कुछ चीज़ें, कुछ डाउट्स आपके क्लियर करना चाहती हूँ। जब भी हमारी मैरिज एनिवर्सरी होती है, हमारे बर्थडे होते हैं, तो हमें किसी ना किसी से होप होती है, खासकर अपने हस्बैंड से, कि वो हमें गिफ्ट दे, थोड़ा सा हमें पैम्पर करे, आ, कुछ भी, मतलब कुछ इस दिन को या बर्थडे हो या फिर एनिवर्सरी हो कि इस दिन को वो स्पेशल बनाए। ठीक है, तो एनी how अगर ऐसा नहीं हो पाता है किसी भी कारण से, तो हम हस्बैंड वाइफ के बीच में झगड़े हो जाते हैं कि तुमने ये नहीं किया, मैं इतना कुछ करती हूँ। तो इन्हीं सब चीज़ों को लेके मैं कुछ चीज़ें या फिर कह सकते हैं कि मेरा एक्सपीरियंस जो कि I think बहुत कम है, हो सकता है जो लोग वीडियो देख रहे हैं उनका एक्सपीरियंस कुछ और हो। प्लीज़ अगर आप भी कुछ आ, कुछ मुझे टिप्स देना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करना। ठीक है, तो मेरा क्या रहता है, मेरी आ, हमेशा से तो नहीं कहूँगी मैं, बट हाँ फोर टू फाइव ईयर के बाद मुझे ऐसे फील होने लगा कि मैरिज एनिवर्सरी का मतलब ये नहीं होता है कि मुझे गिफ्ट मिले। हाँ ये है, मुझे आज भी मुझे है कि मुझे गिफ्ट मिले या मेरे लिए स्पेशल हो, बट इन सब चीज़ों के लिए हमें डिपेंड नहीं रहना चाहिए, है ना। कई बार क्या होता है, अभी ये जो साड़ी है ये मैंने खुद ने परचेज़ की है, अपना रेडी कर ली, इवन हस्बैंड को पता भी नहीं था कि ये साड़ी मेरी है या मैं क्या कर रही हूँ क्या नहीं कर रही हूँ। इतना वो इन चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होते हैं, क्योंकि देखिए हर किसी का इंटरेस्ट होता है, हर किसी का ना अलग पॉइंट ऑफ व्यू होता है। वो इन चीज़ों को सिर्फ ऐसे लेते हैं कि हाँ हम आ, सब अच्छे से रह रहे हैं, तो ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ना कि ये किसी को गिफ्ट दो, कुछ करो। स्पेशल फील, स्पेशल फील हाँ वाकई ही स्पेशल फील करवाना चाहिए। तो मुझे लगता है कि एनिवर्सरी का मतलब ये होता है कि हमारा रिलेशन कैसा है। ठीक है, तो कहीं हो सकता है कि सामने वाला बंदा बहुत अच्छा है, हमारा रिलेशन भी अच्छा है, बट इन छोटी-छोटी चीज़ों को लेके कि केक नहीं लिया हमने, गिफ्ट नहीं दिया गया या विश नहीं किया। कई बार ऐसा भी हो जाता है कि विश भी नहीं करते हैं। कई बार फ्रेंड्स का फ़ोन आ जाता है कि मैरिज एनिवर्सरी के लिए विश करने के लिए, बट हस्बैंड भूल जाते हैं। तो हाँ, बुरा लगता है, बट उसको इतना बड़ा इशू नहीं बनाना चाहिए, एक जोक के रूप में मतलब उसको लेकर उसको ख़त्म कर देना चाहिए, ठीक है। क्योंकि उनका इंटरेस्ट इन सब चीज़ों में नहीं है, और भी बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उन लोगों के ऊपर होती है, हमारी घर की होती है, परिवार की होती है, ऑफिस की होती है। और सबसे मेन क्या रहता है, उनका मकसद होता है हस्बैंड्स का, जो हमेशा वो करते भी हैं कि मेरी फैमिली की जितनी भी डिमांड्स हैं, जितनी भी उनके ड्रीम्स हैं, वो आ, मैं उन्हें कंप्लीट करूँ, किसी भी तरह की कमी उनको ना हो। अगर आपकी लाइफ में भी ऐसा लाइफ पार्टनर है तो प्लीज़ इन छोटी-छोटी चीज़ों को लेके झगड़ा नहीं करना चाहिए, ठीक है। अगर आपको स्पेशल फील होना है या अपने आप को स्पेशल फील करवाना है तो डेफिनेटली आप खुद कर सकते हैं ऐसा, जैसे मैं करती हूँ। मैं अपने लिए बर्थडे होता है तब भी मैं अपने लिए गिफ्ट लेती हूँ। मतलब अगर नहीं होता है कुछ ऐसा कि नहीं ले पाते हैं तो कोई बहुत बड़ी बात जो है वो नहीं होती है, कोई बात नहीं, नहीं ले पाए तो। बट एनिवर्सरी पे मेरा फिक्स है कि मैं कुछ ना कुछ अपने लिए ज़रूर लेती हूँ, चाहे वो ड्रेस हो या कुछ भी हो। और कुछ ऐसी चीज़ें मैं पहनती हूँ जो मुझे उस स्पेशल दिन पे मिली थी। लाइक वो हो सकता है कि कंपलसरी मेरा ये रूल है कि मेरे मम्मी ने जो मुझे दिया होता है वो मैं इस दिन पहनती हूँ। मुझे आ, मैं खुद को मोटिवेट करती हूँ कि हाँ मैं कितनी लकी हूँ कि सारी चीज़ें मेरे पास है, ये चीज़ मुझे मम्मी ने दी थी। और आज के दिन मेरा जो परिवार है, मेरी जो फैमिली है, वो आ, सब हेल्दी हैं, खुश हैं और हमारे बीच में प्यार है। सबसे मेन इंपॉर्टेंट ये होती है कि आपका रिलेशन कैसा है, ठीक है। तो रिलेशन अच्छा होना चाहिए। रिलेशन कब अच्छा होता है? रिलेशन तभी अच्छा होता है जब हम एक दूसरे को अंडरस्टैंड करते हैं, एक दूसरे की चीज़ों को समझते हैं कि हाँ ठीक है, ये हमारे लिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, हम इस चीज़ को वैल्यू देते हैं कि हमारी मैरिज एनिवर्सरी है, ये करना चाहिए। वही हम उन्हें बोल के, कह के, रिक्वेस्ट करके भी वो चीज़ें हम ले सकते हैं कि मेरी मैरिज एनिवर्सरी है या फिर हमारी मैरिज एनिवर्सरी है तो मुझे ये चीज़ चाहिए। I hope कि कोई आ, ऐसा नहीं होगा, अगर वो दे सकता है वो चीज़ तो वो कभी मना नहीं करेगा। बट डिपेंड करता है कि हम उस चीज़ को किस तरह से रखते हैं, किस तरह से उस चीज़ को बोलते हैं। अभी हम अगर हम टोंट मारे कि तुम कुछ नहीं करते हो, तुमने कभी कुछ नहीं किया, तुम्हें सिर्फ ऑफिस से मतलब होता है, तो अगर हम एक पॉइंट पे आके सोचे कि अगर ये बंदा ऑफिस से मतलब नहीं रखेगा तो हमारी इच्छाओं मतलब हमारी लाइफ चलेगी कैसे, कैसे हम सब चीज़ें कर पाएंगे, ठीक है। तो इसलिए मैं कह रही हूँ कि इन छोटी छोटी चीज़ों को इतना बड़ा बना के हमने नहीं रखना है कि ये हमारी लाइफ के ऊपर हैवी हो जाए, बजाय कि खुशी किसी चीज़ के होने की बजाय हमें दुख होने लगे। तो हमें ऐसा कोई भी काम हमने नहीं करना है, ठीक है। तो ये एक चीज़ बताना चाहती थी। और आप अब खुद के लिए गिफ्ट ले सकते हैं, रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि मुझे ये चीज़ चाहिए, या हो सकता है अभी बहुत से लोग बोलेंगे कि हम नहीं ले सकते, हम पैसे कहाँ से लाएँ, हमारे पास इतने पैसे नहीं होते हैं कि हम कोई भी लाइक एक ड्रेस ही सही, है ना, स्पेशल डे है, जब भी कोई स्पेशल पूजा होती है, कुछ होता है, तो हम क्या करते हैं, नए कपड़े लेते हैं। तो मुझे लगता है कि आप एक अच्छी सी ड्रेस अपने लिए ले सकते हैं, नए कपड़े अपने लिए ले सकते हैं। वो अगर अब कहोगे कि हमारे पास ऐसा नहीं होता है, हस्बैंड पैसे नहीं देते हैं, तो हम कहाँ से लें। देखिए इतना टाइम हमें होता है, हम हाउस वाइफ हैं, कोई ऐसा काम नहीं है कि हम नहीं कर सकती हैं, इसलिए थोड़ा-थोड़ा जोड़ के हम रख सकती हैं, है ना। जो भी हमें घर खर्च के लिए मिलता है उसमें से थोड़ी सी सेविंग हम अपने लिए कर सकते हैं कि किसी स्पेशल ओकेज़न पे मुझे अपने लिए कुछ परचेज़ करना है, बस हो गया। इतनी छोटी सी बात का इतना बड़ा इशू बना देते हैं कि हमारे रिलेशन ही ख़राब होने लगते हैं इन छोटी-छोटी चीज़ों के लिए। और हम वो सारी चीज़ें भूल जाते हैं कि वो बंदा हमारी रिस्पेक्ट करता है, वो हमारी केयर करता है या हमारे लिए स्टैंड लेता है, है ना। इन सब चीज़ों को हम भूल जाते हैं और वो गिफ्ट नहीं दिया, विश नहीं किया, वो बहुत बड़ी चीज़ें हो जाती हैं। मैं सच बताऊँ, मैं, मैं पंद्रह बीस या एक महीने पहले ही मैं ये सब करने लगती हूँ कि मेरी मैरिज एनिवर्सरी है, मेरी मैरिज एनिवर्सरी है, मुझे ये करना है, मुझे ये करना है। तो घर में सबको याद हो जाता है कि हाँ भाई इसकी मैरिज एनिवर्सरी है और विश मतलब करना है, तो कर देते हैं। ऐसा नहीं है कि नहीं करते हैं, भूल जाते हैं। हाँ ऐसा भी हुआ है कि भूल भी जाते हैं। तो हमारी चीज़ है, हमें विश चाहिए, हम चाहते हैं कि हमें विशेस मिले, हमें लोग विश करें, तो हमें उस चीज़ को बताना पड़ेगा। तो हम ये भी कर सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है कि मुझे बताना पड़ा उसके बाद आपने मुझे विश किया या फिर आप ये सब चीज़ें केयर नहीं करते हो। तो मुझे लगता है मेरे साथ भी होता था, मैं भी आ, मेरे भी लड़ाई झगड़े होते थे, मुझे भी ऐसा फील होता था कि मुझे विश नहीं किया, मेरी तो इम्पोर्टेंस ही नहीं है, मेरी तो वैल्यू ही नहीं है, मेरी तो कोई केयर ही नहीं करता है। बट जैसे जैसे लाइफ चलती गई, जैसे जैसे हम चीज़ों को देखते गए और हमारे खुद के ऊपर जब रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है ना, कई बार ऐसा होता है कि हम खुद का बर्थडे भूल जाते हैं, तब हमें समझ आता है कि हाँ ये चीज़ें इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है, बंदा भूल सकता है। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़रूरी है विश करना, बट हाँ अगर ज़रूरी कोई चीज़ है ना, तो वो क्या है, रिलेशन की रिस्पेक्ट करना, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करना, एक दूसरे की केयर करना, ये बहुत ज़रूरी है। जब हम ये चीज़ें करते हैं ना तो खुद ब खुद चीज़ें अच्छी होने लगती हैं और ये बहुत छोटी चीज़ें हो जाती हैं। और हो सकता है कि आ, वो याद रखने लगे, वो हमें विश करने लगे कि आज इसकी बर्थडे है, आज इसकी मैरिज एनिवर्सरी है, ये भी हो सकता है, ठीक है। तो कोशिश हमें दूसरों से नहीं करवानी है, कोशिश हमने खुद ने करनी है, ठीक है। तो आई थिंक ये बहुत छोटी बात है, बट अगर हम इस चीज़ के ऊपर गौर करें ना तो ये बहुत काम की चीज़ है, ठीक है। तो मैं ऐसा ही करती हूँ, मैं अपने लिए गिफ्ट लेती हूँ, अपने हस्बैंड के लिए अगर मुझे कुछ लेना होता है, क्योंकि उन्हें पसंद नहीं है कि मैं उनके लिए कुछ लूँ, क्योंकि उनको लगता है कि पैसे हमें वही इन्वेस्ट करने चाहिए जिस चीज़ की हमें ज़रूरत हो, क्योंकि हर कोई बहुत मेहनत से कमाता है। तो ऑब्वियसली ये बात बिल्कुल सही है, ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ हमने लेना ही है, चाहे कुछ भी ले। तो आप सेविंग कर सकते हैं, है ना, कुछ टाइम बाद कुछ परचेज़ कर सकते हैं। हाँ, ड्रेसेस हैं, चलो ठीक है, बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, ले सकते हो, है ना, बट इन्वेस्ट हमें वही करना चाहिए जिस चीज़ की हमें ज़रूरत होती है। तो हम कुछ ऐसा आ, कर सकते हैं कि आ, बाद में हमें उस चीज़ की ज़रूरत है और हम उस चीज़ को कि अपनी नेक्स्ट मैरिज एनिवर्सरी पे मुझे ये लेना है, तो इस तरह से करके ना आपका पैसा भी वेस्ट नहीं होगा और सही डिसीज़न आप ले पाएंगी, ठीक है। तो हाई I hope कि ये वीडियो आपके लिए थोड़ी सी हेल्पफुल रही होगी और आप ज़रूर बताना कि आप अपनी मैरिज एनिवर्सरी पे या अपने बर्थडे पे क्या करना आपको पसंद लगता है और क्या आप करते हैं, किस तरह से सेलिब्रेट करती हैं। इवन मैं केक भी नहीं कट करती हूँ। अगर सब कुछ सही होता है, सब घर में होते हैं, सब साथ में होते हैं, तो मैं ऐसा कर लेती हूँ कि मेरे आसपास जो बहुत ज़्यादा क्लोज फ्रेंड हैं उनको बुला के मैं एक गेट टुगेदर कर लेती हूँ। बट ये फिक्स नहीं है कि हर बार मुझे तो करना ही करना है, नहीं। अगर बच्चों के एग्ज़ाम नहीं हैं या बच्चे फ्री हैं और हस्बैंड भी फ्री हैं और टाइम भी अच्छा है कि सैटरडे संडे आ रहा है, लाइक ऑलमोस्ट सैटरडे, अगर सैटरडे आता है तो क्योंकि नेक्स्ट डे छुट्टी रहती है, सबके पास टाइम होता है और जो फ्रेंड्स आते हैं उनके भी बच्चे स्कूल जाते हैं, किसी के पास भी टाइम नहीं होता है, तो उनकी भी देखनी होती है। नहीं कि उनसे नाराज़ हो जाओ कि आप मेरे बर्थडे पे नहीं आए, आप मेरी एनिवर्सरी पे नहीं आए, ये नहीं इंपॉर्टेंट होता है। जब आपको ज़रूरत होती है तब वो फ्रेंड खड़े होते हैं, दैट इज़ मेन इंपॉर्टेंट, ना कि ये कि उन्होंने विश नहीं किया या वो आपके बर्थडे या एनिवर्सरी पे नहीं आए। तो मेरी यही सोच है। इससे क्या होता है, हमारे रिलेशन अच्छे बने रहते हैं, रिलेशन ख़राब नहीं होते हैं, चाहे वो हस्बैंड के साथ हो या फिर वो हमारे फ्रेंड्स के साथ हो, ठीक है। तो इन छोटी छोटी चीज़ों को हमें इग्नोर करना चाहिए। जब भी कोई ऐसी चीज़ होती है ना तो खुद को वहाँ पे रख के सोचना चाहिए कि भाई अगर मैं वहाँ होती, अगर मैं ऐसा कर देती तो क्या करती, है ना। तो जैसे जैसे आप इन चीज़ों को छोटा करते चलेंगे ना, उतनी ही इम्पोर्टेंस आपकी बढ़ेगी, आपकी उतनी ही फैमिली में आपको लोग लाइक करेंगे, उतना ही वैल्यू आपकी बढ़ेगी, ठीक है। तो ये भी एक चीज़ें हैं कि अपने आप को हमें खुद को वैल्यूएबल बनाना है, दूसरों के नहीं। जब हम खुद होंगे तो दूसरे को अपने आप दिखेगा, हमें बोलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी कि मेरी वैल्यू नहीं है या मुझसे प्यार नहीं करते या मुझे पसंद नहीं करते या मेरी फैमिली में इंपॉर्टेंस नहीं है। ये चीज़ें मेरे साथ होती थी, तो इसीलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं इसी तरह की हेयर और केयर से, Hair care से रिलेटेड और स्किन से रिलेटेड डी आई वाइज आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। मैं कोई केमिकल अपने फेस पे यूज़ नहीं करती हूँ, सिर्फ और सिर्फ होममेड चीज़ें जो कि हमारे किचन में मिलती हैं उन्हीं को मैं अपने स्किन पे, उन्हीं को मैं अपने हेयर्स पे अप्लाई करती हूँ, जो कि बहुत अच्छा रिजल्ट देती हैं, बट इमीडिएटली नहीं देती हैं। एक टाइम पीरियड हमें लगता है, उसके बाद ही हमें रिजल्ट मिलती हैं। जो है वही केमिकल बेस्ड चीज़ें हमें इमीडिएटली रिजल्ट दे देती हैं, बट हम लॉन्ग टर्म में उन चीज़ों को नहीं देखते कि वो बहुत कॉस्टली भी होती हैं, कहीं ना कहीं हमारी स्किन के लिए हार्मफुल भी होती हैं, जिसका रिजल्ट हमें अभी नहीं बाद में पता लगता है।
ठीक है। तो जहाँ हम अपनी सेविंग कर सकते हैं, जहाँ हम अपना पैसा बचा सकते हैं, वहाँ हमें डेफिनेटली बचाना चाहिए, ठीक है। और बस यही एक छोटी सी वीडियो थी और मुझे आप लोगों के साथ ये मेरा एक्सपीरियंस शेयर करना था। आप अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करना कि आपकी क्या राय है और क्या और बेहतर हम कर सकते हैं। हमेशा यही सोचना चाहिए क्या और बेहतर हम कर सकते हैं, ठीक है। तो अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग। और बताना कि कैसी लगी आपको वीडियो। और ये साड़ी मैंने परचेज़ की थी अपनी एनिवर्सरी के लिए, तो ये भी बताना कि आपको कैसी लगी। कोशिश करूँगी कि एक पूरा लुक आपको साइड में दे पाऊँ, ठीक है। और ब्लाउज़ भी मैंने खुद ने ही स्टिच किया है, जो कि मुझे अच्छा लगा मतलब। तो बाकी आप लोग बताना कि कैसा लगा ना, क्योंकि ब्लैक कलर की साड़ी मेरे पास एक भी नहीं थी और मैं इस साड़ी को आ, मतलब ब्लैक कलर बहुत टाइम से लेने का सोच रही थी और फाइनली मैंने इसको ले लिया। ये कुछ इस तरह का इसका लाइक पल्लू है और ये पूरी ब्लैक है मतलब, और रेड और ब्लैक का कॉम्बिनेशन है एक्चुअली। तो कोशिश करूँगी कि अगर मैं ले पाई पूरी आ, पूरा लुक तो ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए प्लीज़ चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करना। Thank you for watching.